हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी, राजकीय महाविद्यालय नोखा से। हम अध्ययन कर रहे हैं नाभिकीय विखंडन का। इसी क्रम में आज का हमारा टॉपिक है श्रृंखला अभिक्रिया, चेन रिएक्शन। जब कोई नाभिकीय अभिक्रिया इस तरह की ही औसत एक या एक से अधिक नाभिकीय अभिक्रियाओं के रूप में संचालित होती है तो उसे नाभिकीय श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। जैसे यूरेनियम 235 का विखंडन होता है, तब एक न्यूट्रॉन यूरेनियम 235 से टक्कर करता है और संयुक्त नाभिक यूरेनियम 236 का निर्माण करता है। और यह संयुक्त नाभिक जो होता है उत्तेजन ऊर्जा या संकीर्ण ऊर्जा से काफ़ी अधिक हो ऊर्जा प्राप्त कर ऐसी स्थिति में एक संयुक्त नाभिक जो है वह अस्थायी होकर दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है। इसी के साथ हमें इस अभिक्रिया के अंतर्गत दो या दो से अधिक न्यूट्रॉन भी मुक्त होते हैं, जो किसी अन्य यूरेनियम 235 को विघटित करने में सक्षम होते हैं। इस विखंडन से निकले न्यूट्रॉन नए विखंडन में भाग लेते हैं। एक विखंडन से मुक्त न्यूट्रॉनों द्वारा आगे क्रमिक रूप से नए विखंडनों को प्रेरित करने वाली यह अभिक्रिया जो है वह श्रृंखला अभिक्रिया कहलाती है, चेन रिएक्शन कहलाती है, जो एक चेन की फॉर्म में चलती रहती है। एक रिएक्शन के पश्चात आपको कुछ ऐसे एलिमेंट्स मिलते हैं जिससे नेक्स्ट रिएक्शन स्टार्ट हो सकती है। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। इसको हमने ग्राफिकली ये प्रेजेंट कर रखा है। ये यूरेनियम 235 का एलिमेंट है जो एक न्यूट्रॉन को ग्रहण करता है और अस्थायी हो जाता है और स्थायी अस्थायी होकर दो नाभिकों में टूट जाता है। इसके साथ ही हमें दो या दो से अधिक न्यूट्रॉन भी प्राप्त होते हैं। ये न्यूट्रॉन फर्दर क्या करते हैं, नेक्स्ट यूरेनियम को एक्साइट करते हैं और वो अस्थायी होकर दो एलिमेंट्स में टूटेगा और उसके साथ न्यूट्रॉन को एमिट करेगा। तो इस प्रकार हमें इसको कुछ जनरेशन्स की फॉर्म में डिफाइन किया हुआ है। फर्स्ट न्यूट्रॉन जो पार्टिसिपेट करता है फर्स्ट रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए, उसको फर्स्ट जनरेशन न्यूट्रॉन कहते हैं, प्रथम पीढ़ी का न्यूट्रॉन कहते हैं। इसके पश्चात, रिएक्शन के पश्चात जो हमें न्यूट्रॉन प्राप्त होते हैं उसे द्वितीय पीढ़ी का न्यूट्रॉन, नेक्स्ट के लिए तृतीय पीढ़ी या थर्ड जनरेशन के न्यूट्रॉन्स कहते हैं। इस प्रकार न्यूट्रॉन की संख्या में क्रमशः वृद्धि होती है और नाभिकीय संक्रिया जो है, नाभिकीय विखंडन की जो प्रक्रिया है उसमें भी क्रमोत्तर वृद्धि होती रहती है।
तो इस प्रकार की जो रिएक्शंस हैं उनको नाभिकीय श्रृंखला अभिक्रिया कहते हैं। नाभिकीय श्रृंखला अभिक्रिया से संबद्ध कुछ बेसिक डेफिनेशंस हैं, कुछ परिभाषाएँ हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जिनका हम यहाँ पे थोड़ा सा अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले होता है यूरेनियम को समृद्ध करना, एनरिच ऑफ यूरेनियम। हमें पता है यूरेनियम यूरेनियम जो है प्रकृति में समस्थान, कुछ समस्थानिक्स होते हैं, आइसोटॉप्स होते हैं, जिसमें परमाणु संख्या समान होती है परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होती है। तो ऐसे नाभिक जो होते हैं वो समस्थानिक कहलाते हैं, जिनमें से कुछ स्थायी होंगे, कुछ अस्थायी होंगे, कुछ की संख्या कम होगी, कुछ की संख्या ज़्यादा होगी। तो उनका अध्ययन करते हैं। तो प्रकृति में तीन प्रकार के यूरेनियम समस्थानिकों के रूप में होते हैं, यूरेनियम 234, 235 और 238। इनकी जो प्रचुरता है, जो मात्रा है प्रकृति में पाई जाती, वह point zero zero six percent, point seven percent और नाइन्टी नाइन परसेंट के आसपास वैल्यू मिलती है। तो सर्वाधिक मात्रा में 238 और लीस्ट जो है सबसे कम मात्रा मिलती है यूरेनियम 234 की फॉर्म में। यूरेनियम 234 की जो उपलब्धता है वह बहुत कम होती है, इसलिए हम इसको कहीं काम में नहीं लेते। परंतु यूरेनियम 238 जो है, जो प्रचुर मात्रा में प्रकृति में पाया जाता है, परंतु यह तापीय न्यूट्रॉन के द्वारा विखंडित करना इसको संभव नहीं है। इसको विखंडित करने के लिए, इसके विखंडन के लिए हमें उच्च गतिज ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन, जिसकी जो गतिज ऊर्जा है वह एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या इससे अधिक होनी चाहिए। तो यहाँ पे एक टेक्निकल प्रॉब्लम, एक इश्यू ये आता है कि हमें इस यूरेनियम 238 को अगर विखंडित करना है तो हमें न्यूट्रॉन की गतिज ऊर्जा में वृद्धि करनी होगी। तो यहाँ पे ये दूसरा प्रॉब्लम्स क्रिएट होता है। तो जबकि यूरेनियम 235 जो है वह तापीय न्यूट्रॉन से ही विखंडित हो जाता है। यूरेनियम 235 के मुक्त इलेक्ट्रॉन जो है उसकी गतिज ऊर्जा एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होती है। तो ये भी एक इश्यू है कि अगर इसको विखंडित किया जाए तो इसके पश्चात जो इलेक्ट्रॉन निकलता है उसकी ऊर्जा भी क्या होती है, एक मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम होती है। तो यह फर्दर क्या है, 238 को भी विखंडित नहीं कर पाता है। तो इस प्रकार प्रकृति में पाए जाने वाले जो यूरेनियम है उसमें यूरेनियम 235 जो है वो हमारे लिए यूजफुल है। प्राकृतिक यूरेनियम स्वपोषी सेल्फ सस्टेन्ड अभिक्रिया नहीं दे सकता। तो इस प्रकार की जो प्रक्रिया को कंटिन्यू करने के लिए हमें यूरेनियम 235 की आवश्यकता होती है, जिसको हम कृत्रिम रूप से।
इसकी मात्रा को, इसकी उपलब्धता को बढ़ाया जाता है। यूरेनियम को की उपलब्धता को बढ़ाने के लिए हम केमिकल सिंथेसिस, केमिकल रासायनिक संश्लेषण करते हैं और 235 को अलग कर इसकी मात्रा को बढ़ाया जाता है। तो इस प्रकार की जो क्रिया है जिसमें नाभिकीय सॉरी यूरेनियम 235 की मात्रा को बढ़ाया जाता है, तो इस प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को हम नाभ यूरेनियम को समृद्ध करना कहलाता है, एनरिचमेंट ऑफ यूरेनियम कहलाता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट या फैक्टर है क्रांतिक द्रव्यमान, क्रिटिकल मास। नाभिकीय विखंडन स्वतः पोषित बनाने के लिए, सेल्फ सस्टेनेबल बनाने के लिए विखंडित, विखंडनीय पदार्थ के द्रव्यमान की मात्रा एक जो है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। नाभिकीय विखंडन के लिए पदार्थ की वह न्यूनतम मात्रा जिससे नाभिकीय विखंडन प्रक्रिया स्वतः पोषित बनी रहे, क्या कहलाता है? क्रांतिक द्रव्यमान। यानी किसी भी नाभिकीय प्रक्रिया को स्वतः पोषित बनाने के लिए उसकी जो न्यूनतम मात्रा है, मिनिमम क्वांटिटी जो है, उसको क्रिटिकल मास कहते हैं। विखंडनीय पदार्थ का वह द्रव्यमान जिससे श्रृंखला अभिक्रिया स्वतः पोषित नहीं होती, नहीं रहती, उसे उपक्रांतिक द्रव्यमान, सब क्रिटिकल मास कहते हैं। क्रांतिक द्रव्यमान की मात्रात्मक माप न्यूट्रॉन के प्रभावी गुणन कारक पर निर्भर करती है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है गुणन कारक, जिसको हम मल्टीप्लिकेशन फैक्टर कहते हैं। तो मल्टीप्लिकेशन फैक्टर क्या होता है? किसी भी नाभिकीय अभिक्रिया की एनवीपीडी, एनवी जनरेशन में न्यूट्रॉन की संख्या और उससे पूर्व की जनरेशन, या जिसे हम एन माइनस वन वीपीडी में न्यूट्रॉन की संख्या के अनुपात को न्यूट्रॉनों का गुणन कारक के कहते हैं। यानी किसी भी जनरेशन में न्यूट्रॉन की संख्या और उससे पूर्व की जनरेशन में न्यूट्रॉन की संख्या का जो अनुपात है वह गुणन कारक कहलाता है। के के मान जो है उसकी व्याख्या वन से तुलना की जाती है, वन से कंपेयर किया जाता है। तो वन से कंपेयर कर हम तीन केसेस स्टडी करते हैं कि ग्रेटर देन वन, के इक्वल टू वन और के लेस देन वन। के ग्रेटर देन वन यानी किसी एनवीपीडी में न्यूट्रॉन की संख्या और उससे पूर्व की पीढ़ी में न्यूट्रॉन की संख्या की तुलना में ज़्यादा होती है तो के का मान वन ग्रेटर देन वन होगा, एक से अधिक होगा। अर्थात ऐसे प्रक्रिया में न्यूट्रॉन की संख्या जो है वो उत्तरोत्तर बढ़ती रहती है। जैसे जैसे प्रक्रिया बढ़ेगी, जैसे जैसे प्रक्रिया आगे बढ़ती है, अभिक्रिया आगे बढ़ती है, वैसे वैसे न्यूट्रॉन की संख्या में लगातार वृद्धि होती है और न्यूट्रॉन की संख्या में चरघातांकी रूप से वृद्धि होने से विखंडन अभिक्रिया जो होती है वह अनियंत्रित होती है। क्या हो जाएगी? बहुत तेजी से बढ़ने के कारण। के इक्वल टू वन अर्थात एनवीपीडी में न्यूट्रॉन की संख्या और उससे पूर्व वाली पीढ़ी में न्यूट्रॉन की संख्या क्या होती है? बराबर होती है। तो के का मान क्या होगा? वन होगा। इस विखंडन में न्यूट्रॉन की संख्या स्थिर बनी रहती है। इस स्थिति में विखंडनीय पदार्थ के द्रव्यमान जो है वह क्रांतिक द्रव्यमान कहलाता है। इस केस में जो विखंडनीय पदार्थ का जो मात्रा है वह क्रिटिकल द्रव्यमान कहलाता है और ऐसी अभिक्रिया जो है वह नियंत्रित या स्थायी रहती है। के लेस देन वन अर्थात एनवीपीडी में न्यूट्रॉन की संख्या जो है वह पूर्वोत्तर पीढ़ी में न्यूट्रॉन की संख्या से क्या होती है? कम होती है। तो जैसे जैसे प्रक्रिया आगे बढ़ेगी न्यूट्रॉन की संख्या में कमी होती जाएगी। न्यूट्रॉन की संख्या का चरघातांकी रूप से ह्रास होता है। ऐसी प्रक्रिया जो है वह बहुत लंबे समय तक नहीं चल सकती। धीरे धीरे न्यूट्रॉन की संख्या में कमी होने के साथ नाभिकीय विखंडन की जो दर है उसमें भी कमी आएगी और धीरे धीरे अभिक्रिया जो होती है वह रुक जाती है, समाप्त हो जाती है, अभिक्रिया संभव नहीं हो पाती। तो ये हमने देखे गुणन कारक के के लिए तीन मान जो बहुत इंपॉर्टेंट है। के ग्रेटर देन वन जो है वह अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है और के इक्वल टू वन जो है वो नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया जो होती है उसके लिए रिक्वायरमेंट होती है K equal to one. K less than one जो है उस केस में अभिक्रिया सतत रूप से जारी नहीं रह सकती। कुछ समय पश्चात जो अभिक्रिया है वह स्वतः बंद हो जाती है। धन्यवाद, thank you.